आज का दिन पूरे जहारखन वास्यों के लिए बहुत ही खुशी का दिन है बहुत ही बड़ा दिन है आज राची कैंसर अस्पताल का उद्घाटन किया गया इस उद्घाटन समारों में मुख्य अतिती के तौर पर हेमन सोरेन और जहारखन के स्वासमंत्री बनना गुपता औ है वो वाइस प्रेसिडिन की बात कर ले और भी टाटा ट्रस्ट के जो लोग थे वो शामिल रहे उनके नेतित में आज जो है यह उद्घाटन किया गया यह अस्पताल कितना खास है यह आप इस बात से समझेए तेस हेकड में यह अस्पताल फैला है जिसमें कुल कहें कि 400 कर जारखन के मरीजों को खास करके जो है कैंसर की इलाज के लिए दिल्ली बंबई और कई बड़ी शहर जाना पड़ता था और जैसे ही कैंसर का वो नाम सुनते थे वो पैनिक हो जाया करते थे कि अब क्या होगा कितने पैसे खर्च होंगे बड़े अस्पतालों में जाना पड चुका है और यह सौगात मिल चुका है टाटा ट्रस्ट और हेमन सोरेन की मदद से कहले जारखन सरकार की मदद से कहले यह संभव पाया है हमारे ठीक आप सामने जो यह बड़ा स्पताल देख रहे हैं यह आज से जो है इसका संचालन शुरू हो जाएगा और यहां के जो सभ से राजियों में कैंसर की इलाज के लिए लोगों को भेजा है इसी करम में सरकार के अंदर राज में कैंसर अस्पताल कैसे बने कैसे चले और बेहतर सुईधा के साथ कैसे चले इसका प्रयास जा रही था अंतो गत्वा वो दिन आज हमारे सामने एक यहां पर भाविय कैंसर अस्पताल बनके खड़ा है और आज यह जनता को समर्पित क्या जा रहा है और मुझे लगता है कि यह स्पताल इस राज के लिए एक मालिस्टोन होगा चुकि यह स्पताल ही नहीं नोयल टाटा जी ने कहा यह एक रिसस सेंटर भी होगा और मैं चाहूंगा कि यह रिसस सेंटर का जो सुरुवात है मैं टाटा ट्रस्ट से यह गुजारिस भी करूंगा कि यह रिसस सेंटर हम लोगों का देश के लिए भी एक मालिस्टोन बने इस परकार इसको आगे बढ़ाने का ट्रस्ट के तरफ से प्रयास हो बायोम जो है मेरिकल प्रेपरेशन का एक मात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result-oriented ranker's badge बायोम हीनु एवं नगराटोली रांची व्रेशन के लिए प्राटोप्डेशन के लिए भी जायोम है